उत्रप्रदेश आजमगर्ड रेंच की डियाईजी आईपीएस वेभव कृष्ण बलिया के भरोली पोस्ट पर छापेमारी को लेकर चर्चा में है उन्होंने वारणसी जोन के ADG IPS प्यूश मोडिया के साथ मिलकर आज सुभा करीब चार बजे छापेमारी की कारवाई की जिस दौरान अवेद रूप से वसूली करते हुए तीन पुलिस कर्मियों को गिरफतार किया गया मामले में बलिया के नरी थाना प्रथारी को निलंबित कर दिया गया है और उन पर एक FIR दर्ज की गई है आईए जानते हैं कि व्यवव कृष्ण किस बैच के IPS अधिकारी है और उन्होंने कहां तक पढ़ाई की है IPS व्यवव कृष्ण की नियुक्ती पहले गौतम बुद्नगर जिले में थी उन्हें SSC के पद पर तैनाद किया गया था उस समय भी वो कानून व्यवस्था का जायजा लेने के लिए रात में अचानक से सडकों पर निकल जाते थे और सुरक्ष्या व्यवस्था में कमी पाय जाने पर संबंदित पुलिस कर्मियों पर कारवाई भी करते थे अब उन्होंने छापे मारी क्यूंकि उसका भी कारण जान लीजे बलिया के नरही थाना पर लगातार भृष्टाचार क्या रूप लग रहे थे थाने के पुलिस कर्मियों के शिकायत की गई थी कि वो अवेद वसूली करते हैं जिसके बाद आजमगर्ड रेंज के डि आई जी और वारानसी जोन के एडी जी ने संयुक तरूप से चापे मारी कर रंगे हातों, पुलिस कर्मियों को ट्रकों से अवेद वसूली करते हुए भी पकड़ा मामले में तीन पुलिस कर्मियों के साथ साथ कुल 20 लोगों को गिरफतार किया गया है वही कुल 18 पुलिस कर्मियों को निलंबित भी कर दिया गया है वेबव कृष्ण 2010 बैच यूपी केडर के IPS अधिकारी हैं और वो उत्तरप्रदेश के बागबत चिले के रहने वाले हैं उनके पिता का नाम डॉक्टर केके शर्मा है और उन्होंने आयाइटी रुडकी से मकैनिकल इंजिनिरिंग से बीटेक की पढ़ाई की है पहले ही प्रयास में बने IPS वेबव कृष्ण ने बीटे की पढ़ाई पूरी करने के बाद UPSC सिवल सेवा परिक्षा की तयारी शुरू की थी और उन्होंने 2009 में पहली बार UPSC CSC की परिक्षा दी और एक्जाम क्राग भी कर लिया उन्होंने All India 66 रैंक प्राप्त के और IPS भी बने पहले भी रहे चर्चा में गौतम बुद्नगर में तैनाती के दौरान IPS वेबव ने पूर्व SSC एर अजेपाल शर्मा पर ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर भी आरोप लगाये थे वही एक गोपनिय रिपोर्ट लीक होने और एक अश्लील वीडियो वायरल होने के बाद IPS वैबव को निलंबित कर दिया गया था 14 महीने बाद उन्हें 5 मार्श 2021 को बहाल किया गया था बरहाल आपका इस वीडियो पर क्या कुछ कहना है हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बनेरे मारे साथ TV9 दिजिटल पर